बुर्हानपूर, मध्यप्रदेश की सर्व प्रथम प्रेस वेलफेर ट्रस्ट की वर्ष 2018 रिन 19 नेपा तैसील कार्यकारिमी का गठन एवं शपत विधी गरिमा में समारोह संपन हुआ, जिस हेतु कार्यक्रम में पधारे अतितियों के आगमन पर ससमान सहित धूलताशों के साथ स्वागत कर मंच पर लाया गया। प्रेस वेलफेर ट्रस्ट के संस्थापक संजय सिंग दीक्षित ने सभी पदाधिकारियों की घोशना पर हर्ष जताया एवं अपने उद्बोधन में कहा की शासन द्वारा चलाई जारही पत्रकारों के लिए सभी प्रकार की योजनाओं का लाब पत्रकारों को दिलाने हेतु प्रयासरत रहेंगे। जिसमें बीमा, सरकारी विग्यापन, अधिमान यता एवं अन्य योजना शामिल है। सनरक्षक महेश मागले ने कहा की पूरे जिले में पत्रकार भवन कहीं नहीं है, उन्होंने निपानगर में पत्रकार भवन बनवाने की बात रखी और पत्रकारों को एक जुट्ता के साथ कार्या करने को कहा। जिला अध्यक्ष उमेश जंगाले ने अपने विचार रखते हुए कहा की पत्रकारों का सर्वांगीन विकास कैसे हो इस पर चिंतन मंथन करना अति आवश्यक है। जिला अध्यक्ष उमेश जी जंगाले, जिला उपाध्यक्ष नीलेश सोनी जिला सचिव, राजुराठोट, संचालक किशोर पाटल, सह सचिव, मुझफफर अली सह सचिव मो, अर्मान अजैशंक पाल, अनिल साल्वे मो, आदिल, भाजपा नेता नरहरी दीक्षित, विधा प्रतिनित मनुझ महिश्वरी, नीपा थाना प्रभारी के, फुर्वे नीतिन पंडित अनिल महाजन, मनुझ गवादे, मासून तरवी, रमाकांत मोरे, राजिंद्र गावंडे वर अन्यसाथी बड़ी संख्या में उपस्थित थे, आभार नीपा महासचव राजेश जाध प्रेस वेलफेर ट्रस्ट के माध्यम से, जिले में मेरे दुवारा जिलाध्यास होने के नाते, कई गतिविद्या होती रहेंगी, जो की सामाजीत और पत्रकारों के सरवांगिन विकास कैसे हो, इस पर भी हम चिंतन मन्थन करेंगे, और ज्यादर से यादा गतिविद्यों क को अंजाम देंगे और पत्रकारों को उनका हाक और अधिकार दिलाने के लिए सदे उतत्पर रहेंगे, पत्रकारों को जो शासन द्वारा चलाई जा रहा है, योजनाओ का भी लाब दिलवाने के लिए हम परियास रहेंगे, परियासरत रहेंगे, सलापता सुबनाम,